So guys finally Revit का 2023 वर्जन रिलीज हो गया है। अगर आप लोगों को नहीं पता, अगर आप किसी पत्थर के नीचे रहते हो या किसी पैरेलल यूनिवर्स में आप लोग जी रहे हो, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि Revit का 2023 वाला वर्जन आ चुका है, ठीक है, जिसके अंदर हमें नए अपडेट्स, नए फीचर्स और कुछ नई चीज़ें हमें देखने को मिलेंगी और कुछ नई चीज़ें हम आज देखने भी वाले हैं इस video में। और video बहुत ज़्यादा डिफरेंट होने वाला है हमारे यूजुअल वीडियोस से, ठीक है। So kind of a review रहेगा और आज हम देखेंगे अबाउट Revit, ठीक है। So hello guys, welcome back to the PTS CAD expert. मैं हूं आपका दोस्त रजत फासल। सो गाइस, आज की इस video में हम लोग बात करेंगे about the newest version of Revit software, that is Revit 2023, जो रिसेंटली अभी रिलीज किया गया था बाय ऑटोडेस्क। और Revit के जो पूरी कम्युनिटी है उसमें काफ़ी ज़्यादा हमें एक्साइटमेंट देखने को मिली है इसके रिगार्डिंग। काफ़ी सारे अपने लोगों ने वीडियोस भी देख ली होंगी। इसके साथ साथ मैं बता दूं कि मेरा खुद के कोर्सेज भी अवेलेबल हैं on AutoCAD as well as Revit MEP, जहां पे हमने बेसिक से लेकर कुछ एडवांस के कोर्सेज हमने डाले हुए हैं। अगर आप लोग डिस्काउंट चाहते हैं तो मैं आपको छोटी सी एक निंजा टेक्निक बता देता हूँ। आप मेरा कूपन कोड यूज़ कर सकते हैं which is Rajat thirty three, that is here, अगर आपको दिख रहा होगा यहाँ पे। So without wasting any time let's get started. यहाँ पे मैं अपना जो पुराना वर्जन है, अगर मैं मैं बात करूँ पर्सनली तो I was using Revit 2020 version और मैंने डायरेक्ट 2023 पे जंप मार दिया और ये आप देख सकते हो 2023 कुछ ऐसा दिखता है। तो यहाँ पे हमें डिफरेंसेस मिल सकते हैं कि Revit 2020 में और 22 में बहुत ज़्यादा फ़र्क हो गया, ऑब्वियसली बात है, अकॉर्डिंग टू फीचर्स और अकॉर्डिंग टू द सिस्टम्स बहुत कुछ यहाँ पे नया है। अगर मैं बताऊँ तो जैसे हम पुराने वाले अगर Revit को स्टार्ट करते हैं तो कुछ इंटरफेस स्टार्टिंग का जो आता था वो थोड़ा सा अलग ही उसमें डिजाइन हमें देखने को मिलते थे, लेकिन जब हम Revit 2023 को स्टार्ट करते हैं तो कुछ ऐसा दिखता है। ये आप देख सकते हैं, ये डेस्कटॉप पे मैंने Revit 2023 डाला हुआ है। जब मैं इसको डबल क्लिक करता हूँ तो ये कुछ इस तरह से स्टार्ट होता है।
A few moments later.
Hmm so as you can see it's a black और बहुत ही मुझे तो बहुत पसंद आया पर्सनली। अगर मैं बताऊं तो जो स्टार्टिंग का जो ये पार्ट आता है ये मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगता है, मतलब आ, बहुत ही कूल है ये देखने में। मतलब स्टार्टिंग में ऐसा लगता है कि बहुत कुछ यूनिक चीज़ होने वाली है। So it will be a very fun kind of a video. तो टोटली ये बहुत अलग होने वाला है। तो स्टार्टिंग में हम देख सकते हैं जैसे आप शुरू करेंगे तो इंटरफेस में भी थोड़ा सा हमें चेंजेस देखने को मिले हैं, हल्के फुल्के चेंजेस है पहले के मुकाबले, ठीक है। Revit 2020 से ही ये मिलता जुलता है और वहीं पर काफ़ी चीज़ें हैं। इसके अलावा जब हम यहाँ पे Revit का जो नया स्टार्टिंग फाइल ले रहे हैं तो यहाँ, ठीक है, तो मुझे इसमें कुछ ज़्यादा कुछ नया तो नहीं लगा, लेकिन है सिंपल ही है, इसमें कुछ ज़्यादा फर्क नहीं है। हाँ, कुछ नई चीज़ें हमें यहाँ पे मिली हैं, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे L T U S U S I जो है करके कमर्शियल करके डिफ़ॉल्ट, इस तरीके की ये कुछ एल टी वर्जन हमें देखने को मिले जो इससे पहले मेरे ख्याल से पिछले वर्जन्स में मैंने नहीं देखे थे, तो ये कुछ नया ही हम कहेंगे। तो यहाँ से जैसे मैं इसको सिलेक्ट करूँगा और इसको ओपन कर लेते हैं, तो यहाँ से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, तो मे बी हम यहाँ पे एक सिंपल एक सैंपल प्रोजेक्ट ओपन करके देख रहे हैं। जैसे ही हम यहाँ पे ओपन करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि टोटली इंटरफेस काफ़ी अलग है पहले से। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो लोगो है वो भी पूरी तरह से चेंज हो गया है, ठीक है। कुछ नए टैब्स और ऐड हुए हैं, जैसे कि हमारे पास पहले आई थिंक तीन ही टैब्स होते थे जिसमें हमें आर्किटेक्चर, स्ट्रक्चर और सिस्टम्स टैब देखने को मिलता था, लेकिन अब यहाँ पे दो चीज़ें और ऐड हो गई हैं, that is steel and precast. अब यहाँ पे जो है आप सभी जानते हैं कि जो सिविल इंजीनियरिंग की जो फील्ड है उसमें स्टील स्ट्रक्चर का भी वर्क होता है अच्छे से, तो स्टील के लिए एक बहुत अलग से सेक्शन दिया गया है। आई थिंक ये प्रीवियस में भी था, और प्रीकास्ट को भी ऐड कर दिया गया है। प्रीकास्टिंग आपको पता है प्रीकास्ट भी होता है हमारे, तो वो भी एक ये एक मुझे नई चीज़ लगी। इसके अलावा यहाँ पे हमें सिस्टम्स टैब में अगर मैं बात करूँ एमईपी की, तो एमईपी में हमें कुछ नई चीज़ें देखने को मिली है, जैसे कंट्रोल डिवाइसेस हमें देखने को मिले हैं, और पीआईडी मॉड्यूलर तो मेरे ख्याल से पहले से ही था, और तो मुझे यहाँ पे एक प्लम्बिंग इक्विपमेंट का एक लोगो थोड़ा सा मुझे चेंज होते हुए मिला है, बाकी चीज़ें सेम ही हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो आर्किटेक्चर में कुछ नया नहीं है। हाँ, यहाँ पे अगर मैं अगर मैं चेंजेस की बात करूँ तो मुझे सबसे पहला जो चेंज लगा वो है इसका प्रोजेक्ट ब्राउजर, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे एक फाइल ओपन करके दिखा देता हूँ कोई भी, जैसे एग्जांपल के लिए हम एक सैंपल फाइल लेके चलते हैं, ठीक है। आ, ये देखिए, तो यहाँ से मैंने सैंपल फाइल लिया, कोई भी मैं सैंपल फाइल ले लेता हूँ, ये रहा। तो सपोज मैंने ये ओपन कर लिया, जस्ट फॉर एन एग्जांपल के लिए मैं यहाँ पे एक सैंपल फाइल लेके चल रहा हूँ। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको जो है आप देख सकते हैं ये जो प्रोजेक्ट ब्राउजर है वो कम्प्लीटली डिफरेंट है। यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ ब्लू डॉट्स आपको यहाँ पे नजर आ रहे हैं, राइट। यहाँ पे आप देख सकते हो, थोड़ा सा अगर आपको जूम करके दिख रहा हो तो यहाँ पे आपको थोड़े ब्लू डॉट्स से मुझे नजर आ रहे हैं। ये मुझे नई चीज़ लगी क्योंकि इससे हमें क्या पता लगता है कि जो व्यूज शीट्स के ऊपर है, ऑब्वियसली बात है अभी हम शीट व्यू के ऊपर हैं, तो जो भी व्यूज हम यहाँ पे देख रहे हैं यहाँ पे शीट्स के ऊपर आ जाते हैं। सपोज हम यहाँ पे देख सकते हैं जो भी साइट प्लान है या फिर जो भी व्यूज हैं वो सारे के सारे जिनके ऊपर टिक लगा हुआ है वो सभी शीट के ऊपर अवेलेबल है। फॉर एग्जांपल अगर लेवल वन हमें यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है, वो इस शीट के ऊपर है, लेवल टू इस शीट पे है, मतलब सारे शीट्स के ऊपर है, और जो नहीं है उन सबको ब्लैंक छोड़ा गया है, मतलब जो शीट के ऊपर अवेलेबल नहीं है, वो सारे ब्लैंक स्पेसेस में है, ठीक है। कहने का मतलब यही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, फॉर एग्जांपल अगर ये जैसे ये वाला व्यू है, अगर मैं इसको शीट पे लाता हूँ, फॉर एग्जांपल मैं कोई भी एलिवेशन या सेक्शन या कोई भी मैं व्यू ओपन कर लेता हूँ सपोज, और अगर मैं उसको ड्रैग करके ऐसे ड्रॉप करता हूँ शीट के ऊपर, तो ये तुरंत यहाँ पे आपको दिखेगा ये ब्लू हो रहा है, यहाँ पे ब्लू हो जा रहा है। जैसे मैं क्लिक करूंगा तो ये देखिए आप देख सकते हो आपका जो व्यू है वो यहाँ पे अप्रोच वाला जो व्यू है वो अब उसका ब्लू डॉट हो गया है। मतलब कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे एक ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी कि हमें पता चल जाता है कि हाँ कौन सा व्यू शीट पे है, कौन सा व्यू शीट पे नहीं है, ठीक है। ये तो एक पहली चीज़ है। इसके अलावा यहाँ पे हमें और क्या-क्या नई चीज़ देखने को मिलते हैं। दूसरा यहाँ पे क्या है कि जब आप किसी भी प्लेन को सिलेक्ट कर रहे हो, ठीक है, कोई भी दूसरा प्लेन है, जैसे फॉर एग्जांपल ये आप देखिए कोई भी मैं दूसरा प्लेन को सिलेक्ट कर रहा हूँ यहाँ पे, यहाँ पे आपको मिलता है व्यू पोर्ट सेंटर, ठीक है, व्यू पोर्ट सेंटर मिलता है, व्यू ओरिजिन मिलता है, ठीक है। ये मुझे कुछ नया लगा यहाँ पे। जैसे यहाँ पे अगर हम व्यू सेंटर करें तो यहाँ पे आपको अलग-अलग व्यूज देखने को मिलते हैं। जैसे आप किसी भी व्यू को सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पे आप उसको चेंज कर सकते हो। अब जो चीज़ अवेलेबल है वो यहाँ पे चेंज नहीं होगी। फॉर एग्जांपल अगर मैं इनमें से कोई एक उठा लेता हूँ, सपोज मुझे ये करना है तो ये भी नहीं है, इनमें से कौन सा प्लेस नहीं है इसके ऊपर, तो for example kitchen yard sections perspective, हाँ ये, ये देखिए, तो जो सेक्शंस पर्सपेक्टिव है वो इस पे अवेलेबल नहीं था, तो वो उसकी जगह शिफ्ट होके यहाँ पे आ गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस, तो ये मुझे एक नई चीज़ लगी। यहाँ पे जो ऑप्शंस यहाँ पे आ रहे हैं व्यू पोर्ट सेंटर के अकॉर्डिंग और व्यू ओरिजिन के अकॉर्डिंग भी आप देख सकते हो, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे सिलेक्ट करोगे तो आपको यहाँ पे भी टिपिकल, टिपिकल फ्लो किचन वगैरह जो भी आपको दिया हुआ है वो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो कहने का मतलब ये है कि टोटली जो एक्सपीरियंस है वो काफ़ी हद तक चेंज हुआ है, ठीक है। पहली चीज़ तो ये है। इसके अलावा हमें और क्या-क्या देखने को मिलता है, मैंने यहाँ पे क्या देखा है, नई चीज़ें मुझे यहाँ पे क्या लगी, ये पिक प्लेन का ऑप्शन लगा, ठीक है। जैसे जब हम थ्री डी के ऊपर कोई भी ऑब्जेक्ट बनाते हैं, फॉर एग्जांपल मैं नया पे आ जाता हूँ, कोई भी सपोज आपने जेनरिक मॉडल के ऊपर काम किया होगा या फिर कोई भी वॉल के ऊपर काम किया होगा। सपोज मैं क्या करता हूँ, लेवल वन पे आ जाते हैं, शॉर्टकट लगाएंगे डब्ल्यू ए, यहाँ पे मैं वॉल बना, बना देता हूँ इस तरह से, ठीक है। और थ्री डी पे जाते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो, इसको हम करते हैं थोड़ा रियलिस्टिक, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने इसको थोड़ा सा रियलिस्टिक कर दिया है और यहाँ पे जो रियलिस्टिक का जो इफेक्ट है वो भी काफ़ी चेंज हो गया है। जैसे अगर मैं आपको इसमें भी आऊँ, हम इस पे भी बात करेंगे, जैसे मैं आपको रियलिस्टिक पे भी दिखा देता हूँ। जैसे आपने नॉर्मली जब हम रियलिस्टिक व्यू देखते थे तो वो कुछ अजीब सा लगता था, है ना। मतलब पिछले वर्जन्स में थोड़ा सा हमें लाइटिंग इफेक्ट इतना देखने को नहीं मिलता था, सन इफेक्ट अच्छे से नहीं आता था। लेकिन इस वर्जन में क्या हुआ है, हमें रियलिस्टिक इफेक्ट वाकई में रियलिस्टिक लगता है। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए, तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा जो है सन का इफेक्ट देखने को मिल रहा है। तो ये एक मुझे नई चीज़ लगी। इसके अलावा जैसे मैं हमने बात की थी अबाउट the three D interface. तो यहाँ पे जैसे फॉर एग्जांपल सपोज आप कोई भी प्लेन वगैरह चूज करते हो, यहाँ पे जैसे हम क्या करते हैं set plane, set work plane करते हैं, वर्क प्लेन डिफाइन करते हैं। यहाँ पे आपको दूसरा डायरेक्ट पिकअप प्लेन ही मिल जाता है, तो आप किसी भी प्लेन को सेट करके आप काम कर सकते हो। तो ये एक मुझे नई चीज लगी। इसके अलावा एक मुझे एक और नया चीज ये लगा कि आप कंपोनेंट को कट कर सकते हो, मतलब कंपोनेंट की सेक्शन कटिंग कर सकते हो, कहने का मतलब ये है। अब ऐसा मेरे ख्याल से बहुत कम आपने देखा होगा कि सेक्शन कटिंग फर्नीचर की हो रही है या फिर सोफे की हो रही है। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे मान लीजिए मैंने कोई कंपोनेंट ले लिया, सपोज मैं यहाँ पे कोई डेस्क ले लेता हूँ एग्जांपल के लिए, तो यहाँ पे अगर मैं आऊँ व्यू टैब के ऊपर, यहाँ पे अगर मैं इसका सेक्शन कट करके दिखाता हूँ सपोज, और यहाँ पे मैं जाता हूँ डबल क्लिक करता हूँ, तो मुझे सेक्शन कुछ ऐसा नजर आता है, ठीक है। तो मतलब कहने का मतलब ये है कि प्रॉपर हमें कट नहीं देखने को मिल रहा। लेकिन अगर मैं यहाँ पे इसको सिलेक्ट करके एडिट फैमिली में जाता हूँ और यहाँ पे अनेबल कटिंग प्लेन कर देता हूँ, इसके ऊपर ये इसके ऊपर चेक लगा देते हैं, ठीक है। थोड़ा सा मैं इसको इंक्रीज करूंगा और थोड़ा प्रोजेक्ट ब्राउजर का भी साइज बढ़ा देंगे यहाँ पे, ठीक है। अनेबल कटिंग व्यूज करके लोड इनटू प्रोजेक्ट कर देते हैं, यहाँ पे मैं करूँगा वन, ओके, और एग्जिस्टिंग ओवरराइट। तो आप देख सकते हो थोड़ा सा जो है इनर कटिंग आपको देखने को मिल रही है, ठीक है। तो ये एक मुझे नई चीज लगी, कहने का मतलब ये है। इसके अलावा मुझे एक और यहाँ पे क्या इंटरेस्टिंग देखने को मिलता है कि मॉडिफाई में, सॉरी हमें यहाँ पे जो एनोटेट है उसके अंदर फील्ड रीजन का ऑप्शन अवेलेबल हो गया है। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर हम लेवल वन पे ऊपर आए तो ग्राउंड फ्लोर के ऊपर अगर मुझे यहाँ पे फील्ड रीजन करके दिखाना है तो यहाँ पे हम करके दिखा सकते हैं। पिछले वर्जन्स में ये चीज़ नहीं थी। जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे फील्ड रीजन करके दिखा देता हूँ, सपोज कर ही देते हैं यार। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे इस तरह से बनाता चला जा रहा हूँ, मतलब just for an example purpose. So ये कुछ ऐसा बनेगा, ये देखिए, एंड फिनिश। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये एक फील्ड रीजन चेंज हो गया। अगर मैं इसको लोड इनटू प्रोजेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे भी एग्जिस्टिंग ओवरराइट करेंगे तो लेवल वन पे आएंगे तो यहाँ पे देखिए आपको इस तरीके का फील्ड रीजन देखने को मिल रहा है, जो कि इससे पहले नहीं था। आई थिंक इससे पहले नहीं होता था पिछले वर्जन्स में। तो फैमिली कटिंग अगर आप करके दिखाना चाहते हो तो you can sure you can show them and even इस तरह से, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा और क्या क्या नई चीज़ें हैं इसमें हम वो भी बात कर लेते हैं। यहाँ पे एक मुझे सन सेटिंग जो है, सपोज uh, हम सन की भी बात कर रहे थे, जैसे यहाँ पे मुझे एक चीज़ और अच्छी लगी कि यहाँ पे जो सोलर स्टडी है उसमें भी कुछ नए चेंजेस कर किए गए हैं। मतलब सोलर स्टडी बहुत ज़्यादा अलग कर दिया गया है। जैसे पिछले वर्जन्स में क्या होता था कि सोलर स्टडी के लिए बहुत एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होता था, कॉम्प्लेक्स भी नहीं कहूँगा, बेसिकली यहाँ पे सन सेटिंग में जाके एक अलग से टैब खुलता था जहाँ पे हम सन के इफेक्ट चेंज कर रहे होते थे, तो बहुत अजीब सा टैब आता था पिछले वर्जन में। लेकिन इस वर्जन में क्या हुआ है, बेसिकली यहाँ पे जब आप सोलर स्टडी पे क्लिक कर रहे हो तो एक अलग से पूरा टैब दे दिया है यहाँ पे। आप देख सकते हो यहाँ पे आपको लाइटिंग का ऑप्शन मिलता है, आपको सिंगल डे रखना है, किस तरह से रखना है, तो इस तरह से आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो। वन डे सोलर स्टडी रखनी है, ठीक है। फिर यहाँ पे जैसे आप एनिमेशन पे क्लिक करते हो तो ये देखिए एक एनिमेशन सा बन के आया है, बहुत मुझे काफ़ी अच्छी चीज़ लगी। इसके अलावा आप यहाँ पे आप फ्रेम रेट बढ़ा दोगे तो देखिए स्पीड वगैरह आप यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हो, इंटेंसिटी वगैरह आप बता दो किस तरीके की करनी है। तो देखिए तो ये कुछ ऐसा बनते हुए नजर आएगा। तो ये सोलर स्टडी मुझे बहुत अच्छा लगा इसके बारे में। थोड़ा सा हमें रियलिस्टिक फील भी देता है, क्योंकि पिछले वर्जन में सोलर स्टडी देखने को मिलता तो था लेकिन हमें रियलिस्टिक फील नहीं हो रहा था, तो वो मुझे यहाँ पे एक अच्छा लगा, ठीक है। ये कुछ नई चीज़ें लगी मुझे। इसके अलावा स्ट्रक्चर के अंदर अगर हम बात करें तो जो स्ट्रक्चर वाला पार्ट है उसमें एडेप्टिव रीबारिंग का काफ़ी यूज़ किया गया है। जैसे पिछले पिछले वर्जन में क्या होता था कि एडेप्टिव रीबारिंग जैसी कुछ चीज़ इतनी होती नहीं थी। जैसे हमने क्लिक किया तो तुरंत आप रीबार बना लग जाते थे तो उसमें टाइम लग जाता था, या फिर मल्टीपल फ्लोरिंग्स पे जाके करते थे उसमें थोड़ा सा टाइम लगता था। लेकिन इस बार क्या है कि जैसे आप क्लिक कर रहे हो आपने अडेप्टिव जो है रीबारिंग सेलेक्ट की और रीबार्स स्ट्रक्चर के अंदर ही कर दिए। एक चीज़ तो ये है। इसके अलावा हम रीबार्स को थ्री में भी देख सकते हैं, स्ट्रक्चर के अंदर की रीबारिंग किस तरह से की गई है, डिटेलिंग आप देख सकते हो, वहाँ पे रेडियस वगैरह चेक कर सकते हो। हाँ, रेडियस से मुझे याद आया कि यहाँ पे एक चीज़ मुझे इंटरेस्टिंग क्या लगी कि हम थ्री में मेजर भी कर सकते हैं। मुझे ये बड़ा यूनिक सा लगा। आ, मतलब आ, मैंने ऐसा कभी ट्राई किया नहीं है, लेकिन आ, ऐसा कहते हैं कि थ्री में भी कर सकते हैं पिछले वर्जन में, लेकिन व्यू लॉक करके करना पड़ता है। लेकिन इस वर्जन में हुआ ये है कि आप थ्री में मतलब ऐसा कुछ चेक कर सकते हो। जैसे यहाँ से मान लीजिए आप कोई भी, जैसे मैंने साइड ले ली सपोज इस प्लेन से और इस प्लेन तक की मुझे डिस्टेंस चाहिए, तो ये आप देख सकते हो, ये मुझे मेजरमेंट थ्री में देखने को मिल रही है। कमाल है यार, मुझे तो मतलब काफ़ी यूनिक लगा ये। आमतौर पे हम मान लो जैसे जब भी हम काम करते हैं तो डायमेंशन में ज़्यादातर टू डी में ही चाहिए होती हैं, तो थ्री डी में मैंने ऐसा कुछ नहीं देखा है इतना पर्सनली। तो अगर आप करके देखना चाहते हो तो definitely you can check out, ठीक है। इसके अलावा और हमें क्या-क्या नया देखने को मिल रहा है इस वर्जन में। इसके अलावा यहाँ पे हमें मटेरियल को लेकर एक नई अपडेट मिली है, दैट इज कि यहाँ पे अगर हम आए जो मटेरियल्स हैं, जैसे अगर मैं आपको आपको दिखाऊं तो नॉर्मली जब हम मटेरियल को लेके चलते थे तो सपोज हमें कोई भी मटेरियल डुप्लीकेट करना होता तो वो डुप्लीकेट हो जाता था, लेकिन उसके साथ एसेट्स डुप्लीकेट नहीं होते थे। अब एसेट्स जिनको नहीं पता तो आपने एसेट्स ब्राउजर पढ़े होंगे जो यहाँ पे आता है, यहाँ पे जो भी आप एसेट चूज करते हो उसके हिसाब से बन जाता है ये।
तो मान लीजिए अगर आप किसी भी ऑब्जेक्ट को डुप्लीकेट करते हो सपोज, तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शंस मिलते हैं डुप्लीकेशन के, that is duplicate material and assets और डुप्लीकेट यूजिंग शेयर्ड एसेट्स। तो ये एक दो नई चीज मुझे यहाँ पे लगी जो कि दो पिछले वर्जन्स में नहीं थी। तो मे बी आपको सिलेबस में थोड़ा सा अब चेंज होते हुए मिलेगा। मटेरियल का जो टॉपिक है उसमें ये दो नई चीज़ें और ऐड हो गई हैं। जैसे मान लीजिए आप, अगर मैं डुप्लीकेट में मटेरियल्स करता हूँ तो सेम यहाँ पे आ जाएगा, सेम सारी चीज़ें आ जाएंगी, ठीक है। आप देख सकते हो अपीयरेंस, फिजिकल, थर्मल, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे आप देख सकते हो टैब का जो डिज़ाइन है वो भी थोड़ा सा चेंज हो गया यहाँ पे। तो मतलब वर्जन्स बाय वर्जन्स हमें चेंजेस तो देखने को मिलती ही हैं, देखिए, ठीक है। इसके अलावा और क्या क्या चीज़ें यहाँ पे हम बात करेंगे। अब मैं यहाँ पे कंसिडर करूँगा MEP के बारे में, ऑब्वियस ही बात है। तो यहाँ पे हम एक MEP का प्रोजेक्ट ले लेते हैं। मैंने डेस्कटॉप पे ही किया हुआ है सेव, तो मैं उसको ओपन कर लेता हूँ। 2020 में था एक्चुअली। तो अब हम उसको देखेंगे,
One eternity later.
ठीक है। यहाँ पे अगर हम आए तो जो एनालाइज का जो टैब होता है मेनली, यहाँ पे आप देखते होंगे कि जो हीटिंग एंड कूलिंग लोड्स जो है वो आमतौर पे दिख रहा होता है, लेकिन इस वर्जन में हीटिंग एंड कूलिंग लोड्स को हटा दिया है यहाँ से, और उसकी जगह यहाँ पे क्या किया है, बेसिकली अगर आप यहाँ पे आए तो यहाँ पे आपको सिस्टम एनालिसिस देखने को मिलता है, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल अगर आप HVAC के बारे में जानना चाहते हैं, सिमुलेशन रन करके देखना चाहते हैं, तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं। जैसे ही मैं क्लिक करूंगा तो यहाँ पे क्रिएट एनर्जी एनालिसिस एनालिटिकल मॉडल पे ऊपर कंटिन्यू करते हैं, और कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे ये क्या करेगा कि कौन सा आपको सिमुलेशन रन करके देखना है। तो हमें HVAC load and sizing calculate करना है। तो रन जैसे हम एनालिसिस करेंगे तो यहाँ पे जो है एक प्रोसेस जनरेट होगा, ठीक है। तो मे बी इसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है, ये काफ़ी अलग मुझे यहाँ पे लगा। अब जो सिस्टम एनालिसिस है उसकी कैलकुलेशन चल रही है बैकग्राउंड में, थोड़ा सा हम यहाँ पे वेट करते हैं, थोड़ी देर बाद हमें यहाँ पे वो रिजल्ट्स हैं जो मिल जाएंगे। Wait for that.
2,000 years later.
सो यहाँ पे एनालिसिस हो चुका है। तो जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये देखिए, ये मुझे काफ़ी यूनिक चीज़ लगी, वो है जोन लोड की समरी यहाँ पे आ गई है। ये आप देख सकते हो, इस तरीके के स्टैटिस्टिक्स हमें देखने को मिलते हैं। ऐसा लग रहा है जैसे मैं किसी कंपनी के स्टैटिस्टिक्स पढ़ रहा हूँ। तो मुझे एक बहुत अच्छा लगा। बेसिकली हमें यहाँ पे अब CFM वगैरह देखने को मिल रहा है, परसेंटेज वगैरह। तो बेसिकली यहाँ पे जो है एनालिसिस करके हमें दिखाया गया है कि कितना फुट पर एरिया कैलकुलेशन है, ठीक है, आउटडोर एयर परसेंटेज कितनी है। तो वो मतलब एक तरीके से रिपोर्ट जनरेट होके आई है डायरेक्ट हमारे पास। तो जो रिपोर्ट हम वहाँ पे जनरेट कर रहे थे हीटिंग एंड कूलिंग लोड्स के थ्रू, हमें थोड़ा सा अप्लाई करके देखना पड़ रहा था। तो यहाँ पे क्या है, डायरेक्ट हमें ये चीज़ें मिल जाती है। यहाँ पे आप ये भी देख सकते हैं कि पीक कूलिंग लोड कितना है और पीक हीटिंग लोड कितना है, तो वो भी आप देख सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे कूलिंग लोड कंपैरिजन्स भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं कि जीरो पे कितना है, मतलब बाकी सारे कंपैरिजन भी आपको देखने को मिलते हैं। Conduction, solar equipment, lighting, peoples, मतलब सब कुछ यहाँ पे हमें बेसिकली बिल्डिंग के अकॉर्डिंग ही यहाँ पे हमें एनालिसिस देखने को मिलता है। तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा ये वाला पार्ट, बेसिकली जिस तरह से इन्होंने यहाँ पे जो है डिटेल्स करके दिखाई है। पहले भी था पर पहले बहुत लंबी समरी आ जाती थी वहाँ पे, तो थोड़ा सा वहाँ पे क्या था पढ़ने में थोड़ा टाइम लग जाता था चीज़ों को, जोन वाइज भी चीज़ें दी होती थी, स्पेसिस वाइज भी दी, दी होती थी, लेकिन यहाँ पे आप थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके कर दिया है जो कि ज़्यादा हमें रीडेबल होती है, जो कि थोड़ा हमें समझ में भी आता है, ठीक है। एक तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे अच्छी लगी। अगर मैं इसमें आऊँ तो यहाँ पे लेवल वन पे अगर हम आए तो ये मेरे को बड़ा यूनिक सा लगा। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे कोई ग्लास का विंडो लेता हूँ सपोज, ठीक है, यहाँ से हम लेते हैं glass window and I let's draw this, तो यहाँ पे इस तरह से हम बनाते हैं यहाँ पे, ये देखिए। तो जैसे बहुत बार क्या होता है कि अगर आप इसको सिलेक्ट करते हो या इस तरह से सिलेक्ट करते हो तो ये कुछ ऐसा मिलता है आपको। सपोज अगर मैं ऐसे सिलेक्ट कर रहा हूँ या इस तरह से सिलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है, तो अभी तो ये कुछ ऐसा दिख रहा है, लेकिन मोस्टली कैसे शो होता है, इस तरह से शो होता है, ठीक है। तो जैसे अगर आप इसको ऑफ करते हो यहाँ से तो आप देख सकते हो जो पिन पॉइंट्स जो आपको देखने को मिल रहे थे पहले वो एक तरीके से हट गए हैं यहाँ से। तो ये एक पार्ट मुझे यहाँ पे यूनिक सा लगा कि किस तरह से आप यहाँ पे जैसे आप सेलेक्ट करते हो तो वो पार्ट लगभग आपका रिमूव हो जाता है। इसके अलावा और भी नई चीज़ें हैं, जैसे फिल्टर में अगर हम बात करें तो मान लीजिए जैसे कि अगर आप कोई स्केड्यूलिंग का काम कर रहे हैं, जिस व्यू के लिए आपने स्केड्यूल किया, सपोज आपने डोर का स्केड्यूल निकाला है और सिर्फ उसी एक डोर का मुझे आप निकाल के दिखाना है, तो वो आप करके दिखा सकते हो उसके अंदर। ये एक मुझे यहाँ पे यूनिक चीज़ लगी। जैसे अगर हम बात करें तो जो कैड का जो पार्ट है, ठीक है, कैड इंपोर्ट का जो पार्ट है उसमें भी नई चीज़ें करी गई हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप कोई कैड की थ्री फाइल इंपोर्ट करते हो तो उस पार्ट को भी आप कर सकते हो आराम से विदाउट एनी इशू। थोड़ा सा पहले अजीब तरीके से आता था, लेकिन अब काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन इंप्रूवमेंट हमें देखने को मिली है पिछले आ, कुछ वर्जन से, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। इसके अलावा मुझे यहाँ पे क्या नया लगा, जैसे अगर फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम किसी भी प्लान के ऊपर आ जाते हैं, सपोज मैं यहाँ पे आ जाता हूँ, ठीक है, तो जो डिस्प्लेसमेंट का जो ऑप्शन आता है, आपने बहुत बार देखा होगा यहाँ पे जब सेलेक्ट करते हैं तो जो डिस्प्लेसमेंट का ऑप्शन आता है, ठीक है, ये हमें थ्री में भी देखने को मिलता है। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो आप किसी भी ऑब्जेक्ट को यहाँ पे जैसे थ्री में डिस्प्लेस कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैं कोई भी ले लेता हूँ एक, सपोज मैंने ये ले लिया और हम यहाँ पे इसको सिलेक्ट करके इस तरह से मूव कर सकते हैं, ठीक है, ये हमें देखने को मिलता है। इसके अलावा ऐसे ही आप सो यहाँ पे जैसे अगर आप आएंगे तो किसी भी विंडो को या उसको सिलेक्ट करके यहाँ पे आप उसको क्लिक करेंगे तो ये देखिए आप उसको सिलेक्ट करके यहाँ से भी इस तरह से डिस्प्लेस कर सकते हो, उसके साथ टैग भी यहाँ पे लगा रहेगा। तो ये कुछ नई चीज़ें थी, आ, कुछ नए वर्जन्स में अगर हम बात करें तो। सो ये इस तरह से आप कर सकते हो। अगर आप जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं नए प्रोजेक्ट के अंदर आके दिखाऊं, कोई भी नया प्रोजेक्ट ले लेते हो फॉर एग्जांपल, अगर मैं यहाँ पे विंडो ले लेता हूँ सपोज इसके अंदर, ठीक है, अगर मैं उसको डिस्प्लेस करता हूँ, जैसे कि अगर मैंने यहाँ पे मैंने विंडो ले ली और अगर मैं इसको सिलेक्ट करके यहाँ पे जाता हूँ, उसको डिस्प्लेस करता हूँ, तो थ्री डी में भी कर सकते हो। लेकिन अगर आपका टैग यहाँ पे लगाना है तो आप टैब भी लगा सकते हो यहाँ पे। कई केसेस में हो, नहीं होता टैग अप्लाई होना, लेकिन मान लीजिए अगर आपको यहाँ पे टैग करना हो बाय फॉर एग्जांपल, यहाँ पे आ जाता है एनोटेट पे, तो टैग बाय कैटेगरी वगैरह जो आता है वो यहाँ पे आप कर सकते हो, ठीक है। चलिए यहाँ पे हो रहा है तो वो आपको देखने को मिल जाता है यहाँ पे। तो ये आ, कुछ ऐसे फीचर्स मुझे लगे, सो ये कुछ ऐसे फीचर्स थे जिसके वजह से मुझे ये लगा कि हाँ अब कुछ नया बदलाव देखने को मिल रहा है। तो ये था हमारा पूरा Revit का एक ओवरव्यू टाइप में। आ, आपको लग रहा होगा कि सर हमें कुछ ज़्यादा कुछ नया देखने को नहीं मिला आ, या फिर कुछ ऐसा हमें लगा नहीं। तो देखिए ये कुछ नए इन्हेंसमेंट्स हैं जिस जो कि एक नए फीचर्स के तौर पे इंट्रोड्यूस किए गए हैं। हाँ, कुछ अच्छे आपको लगेंगे, कुछ यहाँ पे आपको बुरे भी लगेंगे, लेकिन मैं ये कहूँगा कि काफ़ी सारे फीचर्स यहाँ पे मुझे अच्छे लगे हैं। स्पेशली अगर मैं बात करूँ MEP की, तो जो MEP का बर्डन पहले आपको देखने को मिल रहा था, हीटिंग एंड कूलिंग लोड्स कर रहे थे, फिर हर रूम वाइज करना पड़ रहा था, सिस्टम वाइज करना पड़ रहा था, लेकिन अब क्या है कि सिस्टम एनालिसिस के अकॉर्डिंग वहाँ पे एनालिसिस करके सिमुलेशन रन करके आप वहाँ पे रिपोर्ट जनरेट कर सकते हैं with very well detail with pie charts. तो वो मुझे यहाँ पे एक नई चीज़ लगी। इसके अलावा बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जैसे सोलर स्टडी मुझे यहाँ पे नया, नया लगा यहाँ पे। तो ये कुछ ऐसे अच्छे फीचर्स थे जो Revit 23 को इम्प्रेसिव बना देते हैं। तो यही था आज का मेरा पूरा एक रिव्यू। मैं तो ये कहूँगा कि ये काफ़ी अच्छा था। रेटिंग अगर आप देना चाहें तो आप अपनी तरफ से देख सकते हैं। अगर मैं अपनी तरफ से रिव्यू दूं तो काफ़ी अच्छा था, ये बहुत अच्छा वर्जन है मैं ये कहूँगा। और नेक्स्ट वर्जन अगर आता है तो हम उसको भी रिव्यू करेंगे। फिलहाल के लिए हम इसको इतना इनफ रखते हैं। आप बताइए मुझे कि आपको कौन सा नया फीचर अच्छा लगा, आप हमें कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं। तो इसी के साथ बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे और वीडियोस देखने के लिए। हम ऐसे यूनिक कंटेंट के ऊपर वीडियोस लाते रहते हैं, बनाते रहते हैं। और हाँ, अगर आप चाहते हैं Revit सीखना, Revit MEP सीखना, तो आप मेरा जो कोर्स है on the PTS CAD expert app उसको चेकआउट कर सकते हैं। अगर अगर आप, आप डिस्काउंट चाहते हैं तो मेरा जो कोड वर्ड है रजत 33 करके आप 33% का फ्लैट डिस्काउंट पा सकते हैं। तो देरी किस बात की, जाके जरूर चेकआउट करो, वेट मत करो, ठीक है। सो बस आज के लिए इतना ही। Till then this is Fazal here saying goodbye and take care from PTS CAD Expert. Bye bye guys, see you in the next one.